भाइयों, मित्रों, महान संत रैदास जी यानी रविदास जी को सत सत प्रणाम है। और उन्होंने अपने रैदास रामायण में क्या लिखा है? जब सिकंदर लोधी रैदास जी को प्रताड़ना दी और सदना पीर को भेजा था कि उनको और उनके अनुयायियों को मुस्लिम बनाने के लिए, इस्लाम कबूल के लिए, तो उस समय रैदास जी ने क्या कहा था, ध्यान से सुनिएगा। वेद धर्म सबसे बड़ा अनुपम सच्चा ज्ञान है, फिर क्यों छोड़, छोड़ूं इसे, पढ़ लूं झूठा कुरान। कहा कि वेद धर्म सबसे बड़ा अनुपम सच्चा ज्ञान, फिर क्यों छोड़, छोड़ूं इसे, पढ़ लूं झूठा कुरान। वेद धर्म छोड़ूं नहीं, कोशिश करो हजार, तिल तिल काटो चाही, गला काटो कटा। आगे कहा है, वेद धर्म है पूरन धर्मा, वेद अतिरिक्त और सब भरमा। वेद धर्म है पूरन धर्मा, वेद अतिरिक्त और सब भरमा। वेद वाक्य उत्तम धर्म, निर्मल वाका ज्ञान। कहा है वेद वाक्य उत्तम धर्म, निर्मल वाका ज्ञान, यहाँ सच्चा मत छोड़कर मैं क्यों पढ़ूं कुरान। यह सच्चा मत छोड़कर मैं क्यों पढ़ूं कुरान। स्तुति शास्त्र स्मृति गाई, प्राण जाप पर धर्म न जाई। कहा है प्राण जाए लेकिन धर्म नहीं जाना चाहिए। ये हमारे संत रैदास जी थे, क्या अच्छी अच्छी बातें लिखी इन्होंने। कुरान के विषय में, इन्होंने इस्लाम के विषय में नहीं अपनाया, अपने धर्म को छोड़ के, हिंदुत्व को छोड़ के, अपने सनातन को छोड़ के इन्होंने मुस्लिम धर्म नहीं अपनाया। ये हमारे संत थे।